नमस्कार दोस्तों, Mamta ki Rasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ arbi ki sabji. ये सब्जी बिल्कुल नए तरीके से बनाएंगे, आप सबको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए फटाफट रेसिपी को शुरू कर लेते हैं। उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें। यहाँ पे देखिए मैंने ली है arbi और ये 500 ग्राम arbi है। और आप इस तरह की arbi जैसे ताज़ी arbi लेंगे तो सब्जी बहुत ही अच्छी बनेगी। और मैंने इसे पहले बहुत अच्छे से वॉश किया है, उसके बाद मैं इस तरीके से छील लेती हूँ। मिलते हैं आपसे छीलने के बाद। तो यहाँ पे देखिए सारी arbi को हमने छील लिया है और अब मैं इसे कर लूँगी कट। तो arbi को इस तरह छीलने के बाद भी मैंने अच्छे से वॉश किया है क्योंकि इसमें थोड़ा सा लिसलिसापन होता है, फिर उसे हमें हटाना ज़रूरी है। तो ये देखिए इस तरीके से मैं कट कर रही हूँ इस शेप में। ये देखिए यहाँ पे इस तरीके से arbi को कट करके रख लेंगे। तो मिलती हूँ मैं सारी arbi को कट करने के बाद। तो ये देखिए सारी arbi हमने कट कर लिया है। इसके बाद मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी हल्दी। हल्दी के बाद मैं डाल दूँगी थोड़ा सा गरम मसाला। इसके बाद थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और अब डालेंगे थोड़ा सा नमक। नमक डालने के बाद मैं वन टीस्पून ऑयल डाल रही हूँ। आप कोई सा भी ऑयल यहाँ पे डाल सकते हैं। ऑयल हम इसलिए डालते हैं कि जो मैंने मसाले डाले हैं वे arbi पे अच्छे से कोट हो जाएं। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे चम्मच का काम नहीं है और सबसे अच्छा काम हाथों का ही होता है। तो ये देखिए हाथों से हमने अच्छे से arbi पे मसालों को कोट कर लिया है और आप देख पा रहे होंगे बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है। आप इस तरीके से arbi को बनाएंगे तो आपकी arbi ki sabji बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। तो आप इस मेरे तरीके से ज़रूर ट्राई करिएगा arbi ki sabji को। तो यहाँ पे देखिए मैंने रख लिया है कढ़ाई गैस पे और उसमें डालेंगे टू टेबल स्पून ऑयल। और बस हमें और ऑयल डालने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है, इसी में सब्जी बनके तैयार हो जाएगी। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे डाल दिया है arbi और गैस की फ्लेम को हम कर लेंगे मीडियम और arbi को हम अच्छे से फ्राई करेंगे। आप arbi को बहुत अच्छे से इस तरीके से फ्राई कर लेते हैं तो जो arbi ki sabji बनती है उसमें लिबलिबापन नहीं आता है। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से मैं arbi को अच्छे से भून रही हूँ और बीच-बीच में मैं चला के इसे देख ले रही हूँ। एकदम क्रिस्पी सा इसे बना लेंगे फ्राई करके। तो एक बार मैं फिर से ढक दूँगी और इसे फ्राई होने दूँगी। तो यहाँ पे देखिए जो arbi है वो आपको मैं नज़दीक से दिखा दे रही हूँ, बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुकी है और इसमें ढेर सारे जो मसाले हमने डाले हैं वो भी इसके साथ बहुत अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब इस arbi को मैं इस तरीके से निकाल लेती हूँ एक प्लेट में, क्योंकि अब ये हमारी arbi फ्राई होके तैयार है सब्जी बनने के लिए। तो यहाँ पे देखिए डाल दिया है उसी तेल में थोड़ा सा हींग। तेल मैंने और नहीं डाला है, बस वही तेल है। उसके बाद मैंने थोड़ी सी अजवाइन डाली है और एक Dalchini की स्टिक डाल दी है। इसके बाद मैं थोड़ी सी काली मिर्च डाल रही हूँ साबुत। यहाँ पे थोड़ा सा तीन से चार Loung डाला है और दो छोटी Ilayachi डाली है।
इसके बाद मैं डाल रही हूँ लहसुन का दरदरा पीसा हुआ पेस्ट। यहाँ पे मैंने लहसुन को दरदरा पीस के डाला है, आप चाहें तो बहुत बारीक करके भी पीस सकते हैं। उसके बाद मैंने ग्रेट की हुई प्याज डाल दी है। लहसुन को थोड़ा सा भुना था ताकि उसका जो कच्चापन है वो चला जाए। उसके बाद मैंने डाला है प्याज। इन सारे मसालों के साथ जब आप अरबी को बनाएंगे तो ये जो खड़े मसाले हैं बहुत ही मज़े के लगते हैं arbi ki sabji में। उसके बाद प्याज डालने के बाद मैंने थोड़ी सी हरी मिर्च डाली है, यानी दो हरी मिर्च है जिसे मैंने बारीक कट करके डाल दिया है। और प्याज, हरी मिर्च और सारी चीज़ों को हमें बहुत अच्छे से भूनना है, गैस की फ्लेम को लो रखना है। और जब तक भूनना है जब तक ये जो प्याज है तेल ना छोड़ दे, यानी जो तेल है उसे प्याज से अलग होना चाहिए। और आप देख पा रहे होंगे अब ये जो तेल है प्याज से अलग होने लगा है और हमारे प्याज का कलर भी चेंज हो गया है। इसके बाद मैं डालूंगी थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा सा गरम मसाला, क्योंकि हमने अरबी में पहले भी थोड़े थोड़े से मसाले डाल रखे हैं इसलिए मसाले कम डालेंगे। एक चम्मच हरा धनिया डाला है और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाला है। मैं इस arbi ki sabji में Tamatar डालने वाली हूँ, फिर भी मैं थोड़ा सा अमचूर पाउडर इसमें डाल देती हूँ। इसे डालने के बाद वन टेबल स्पून पानी डाला है मैंने, ताकि ये मसाले जो हैं जले ना और बहुत अच्छे से भुन के तैयार हो जाएं। आप देख पा रहे होंगे मसालों का कलर कितना अच्छा आया है और ये मसाले बहुत ही अच्छे से भुन रहे हैं। इसे ढक के मैं थोड़ी देर तक भूनूंगी, यानी एक से दो मिनट लो फ्लेम पे, ताकि ये मसाले जो हैं तेल एकदम अलग हो जाए सब्जी से। और मसाले भुनने के बाद मैं दो बड़े साइज़ का ग्रेट किया हुआ Tamatar डाल देती हूँ। बहुत ही अच्छा खट्टापन आएगा इससे और सब्जी का कलर भी Tamatar से बहुत ही अच्छा हो जाता है। तो ये देखिए सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स किया है और Tamatar को भी हमें बहुत अच्छे से भुनना है। तो यहाँ पे Tamatar को भुनेंगे, उससे पहले हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे, क्योंकि जो Tamatar है नमक डालने से बहुत ही बढ़िया से भुन जाता है। तो ये देखिए हमने नमक डाल दिया है Tamatar के साथ और Tamatar भी नमक की वजह से पक जाएगा। अब मैं इसे थोड़ी देर के लिए ढक देती हूँ। और यहाँ पे देखिए मसाला जो है बहुत ही अच्छा भुन के तैयार हुआ है और इसकी खुशबू बहुत अच्छी आ रही है और जो ऑयल है बिल्कुल अलग हो रहा है मसालों से। तो बस इसी तरीके से हमें भुनना है। और जब आप मसालों को बहुत अच्छे से भून लेते हैं सब्जी में तो सब्जी का टेस्ट लाजवाब आता है। और ये देखिए अब यहाँ पे हमारी जो सब्जी है उसके मसाले भुन चुके हैं। अब मैं डालूंगी कसूरी मेथी। तो यहाँ पे हमने वन टीस्पून कसूरी मेथी डाली है, इससे स्वाद कई गुना बढ़ जाता है। तो अगर आपके पास कसूरी मेथी है तो ज़रूर डाल लें, नहीं तो लास्ट में आपको धनिया तो डालनी ही है। इसके बाद मैं पानी डाल रही हूँ। तो यहाँ पे एक से डेढ़ कप पानी मैंने इसमें ऐड किया है। आपको जिस हिसाब से ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से पानी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे पानी हमने ऐड कर दिया है। पानी ऐड करने के बाद हम क्या करेंगे कि इसे हम दो से तीन मिनट तक बहुत अच्छे से पकने देंगे। और जब ये पानी अच्छे से पक जाएगा इसमें, तब हम डालेंगे इसमें arbi. तो अब देखिए डाल देते हैं इसमें arbi. और arbi डालने के बाद भी मैं अच्छे से इसे मिक्स करूँगी और दो मिनट तक हम बहुत अच्छे से arbi को पकाएंगे ताकि मसालों में arbi अच्छे से घुल जाए। वैसे हमारी arbi पहले भी बहुत अच्छे से पक चुकी है, पर मसालों के साथ एक बार पका लेना है ताकि मसाले हमारे बहुत अच्छे से इसमें आपस में घुल मिल जाएं। और अब देखिए सब्जी किस तरीके की बनके तैयार हुई है। बस इस तरीके से हमें सब्जी को बना लेना है। और ये सब्जी आप किसी चीज़ के साथ यानी जैसे रोटी, पराठे, पूड़ी या फिर चावल के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। ये ग्रेवी वाली सब्जी बहुत ही मज़ेदार होती है। आप इस तरीके से सब्जी को ज़रूर बनाएं। और ये देखिए दो मिनट में हमारी सब्जी पक के तैयार हो गई है सारे मसालों के साथ। तो इस तरीके से आपको सब्जी अच्छे से पका लेना है। और आप देख पा रहे होंगे इसका जो कलर है बहुत ही अच्छा आया हुआ है। और ये सब्जी बनानी भी बहुत आसान है, पर खाने में इसका टेस्ट बहुत ही लाजवाब है। ये देखिए आप देख पा रहे होंगे सब्जी हमारी बहुत ही अच्छी बन के तैयार हुई है। तो अब देर नहीं करेंगे और फटाफट सब्जी को हम सर्व कर लेंगे। पर उससे पहले एक छोटा सा काम अभी भी बाकी है, तो मैं इसमें डालूंगी हरा धनिया। तो यहाँ पे बारीक कटी हुई हरी धनिया हम थोड़ी सी डाल देते हैं। तो ये देखिए अब परफेक्ट सब्जी तैयार है। तो अब हम क्या करेंगे, गैस की फ्लेम को बंद कर लेंगे, सब्जी को सर्व कर लेंगे। धनिया को हमने मिक्स कर लिया है और सब्जी को सर्व कर लिया है। और ये मेरी arbi ki sabji आपको कैसी लगी? अगर ये सब्जी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और लास्ट में जो छोटी सी रेड कलर की बटन है उसे ज़रूर प्रेस करें। बाय।